Hello friends, welcome back to channel. So today's topic is capital asset pricing model. ठीक है, इस मॉडल का या इस मेथड का कह लीजिए यूज़ किया जाता है to determine the cost of equity. आप सभी को पता है करंट जो चैप्टर पढ़ रहे हैं हम Financial Management सब्जेक्ट में वो है cost of capital. Cost of capital में हम cost of equity को कैलकुलेट करना सीख रहे हैं। ठीक है, कॉस्ट ऑफ डेट और कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर को कैलकुलेट करना हम ऑलरेडी देख चुके हैं। जो देखना चाहता है उन वीडियोस को वो प्लीज़ cost of capital की प्लेलिस्ट को रेफर कीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। आज हम देखने वाले हैं next method of calculating the cost of equity, जो कि है Capital Asset Pricing Model। ठीक है, तो ये क्या है पहले हम वो देखेंगे और उसके बाद एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे इस मेथड की हेल्प से। तो क्या लिखा है, in this model cost of equity is calculated by taking risk free rate of return as the benchmark. इस मेथड में जो cost of equity कैलकुलेट की जाती है वो कैसे कैलकुलेट की जाती है, by taking risk free rate of return as the benchmark. That means कि risk free rate of return के बेसिस पर कैलकुलेट की जाती है। तो अब आपको पता होना चाहिए risk free rate of return क्या होता है। Risk free rate of return का गाइस मतलब होता है वो रिटर्न जो कि एक इन्वेस्टर को मिल जाता है अगर वो रिस्क फ्री सिक्योरिटी में इन्वेस्ट करे अपना पैसा। सपोज कीजिए आप हैं, मैं हूँ, अगर हम चाहें अपना पैसा इन्वेस्ट करने तो एक कॉमन ऑप्शन जो हम सबके पास अवेलेबल रहता है वो है बैंक। ठीक है, बैंक में चाहें अपना पैसा इन्वेस्ट करें तो वहाँ पर क्या कोई आपको रिस्क है अपना पैसा रखने का? क्या आपको कोई रिस्क है कि मेरा पैसा शायद डूब जाए, मुझे ना मिले? ऐसा कोई रिस्क है आपके पास? नहीं है ना। वो रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है जहाँ पर अपना पैसा आप इन्वेस्ट कर सकते हो और फ्यूचर में इंटरेस्ट अर्न कर सकते हो। ठीक है, तो जो return risk free investment options आपको ऑफर करते हैं उन्हें हम बोलते हैं risk free rate of return. The return from an investment that provides guaranteed return with zero risk, की जहां पर जो रिस्क है वो बिल्कुल ना हो और हमें गारंटीड रिटर्न्स मिले, उसे हम risk free rate of return बोलते हैं, जो कि रिस्क फ्री सिक्योरिटीज पर एक इन्वेस्टर को मिलता है। इस मेथड में हम इसी risk free rate of return को बेस बनाकर जो है cost of equity को कैलकुलेट करना सीखेंगे। इसका जो पीछे का लॉजिक है वो ये है पहले आप वो समझा देती हूँ मैं आपको वो लॉजिक, ताकि आपको ये मेथड बहुत इजीली समझ में आ जाए। कोई भी इन्वेस्टर है, अगर आप ही हैं, समझ लीजिए आप इन्वेस्टर हैं जो अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं डिफरेंट डिफरेंट इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस में, आपके पास एक ऑप्शन है वो रिस्क फ्री सिक्योरिटी, जहाँ पर आपको पता है कि आपको रिटर्न मिलेगा ही मिलेगा, आपका पैसा डूबने का कोई मतलब ही नहीं है, आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न जो है वहाँ मिलेगा। ठीक है कि ये नहीं है कि मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है, ऐसा नहीं है, वहाँ पर हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि पैसा मिलेगा। और दूसरा आपके पास ऑप्शन है कि आप कॉरपोरेट्स में जाकर अपना पैसा इन्वेस्ट कीजिए, बिग बिग कंपनीज होती हैं उनमें अपना पैसा लगाइए, उनमें पैसा लगाने के भी अपने एडवांटेज होते हैं। ठीक है, तो अगर आप ये वाला इन्वेस्टमेंट ऑप्शन कंसिडर करते हो कॉरपोरेट्स वाला, तो क्या आप एज अ इन्वेस्टर ये नहीं सोचोगे कि मैं अगर थोड़ा रिस्क उठा कर इस वाले ऑप्शन में इन्वेस्ट करता हूँ और इसमें नहीं करता हूँ, तो आप नहीं चाहोगे कि जो जो मैंने एक्स्ट्रा रिस्क लिया है तो इस एक्स्ट्रा रिस्क के लिए मुझे थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा भी मिले, क्योंकि इतना रिटर्न तो कोई भी अर्न कर लेगा, ये तो सबको ही अवेलेबल है, बट अगर मैं रिस्क उठा रहा हूँ तो मुझे थोड़ा एक्स्ट्रा रिटर्न भी दिया जाए। आप ये एक्सपेक्ट करोगे क्या नहीं करोगे? कोई भी पर्सन है वो ये चीज़ एक्सपेक्ट करता है और कंपनी भी ये जानती है कि जो इन्वेस्टर है वो हमसे एक्सपेक्ट करता है कि जो risk free rate of return है उससे ज़्यादा हम अपने इन्वेस्टर्स को दें। सो ये जो एक्स्ट्रा रिटर्न है, ये risk free rate of return है, इन सब का यूज़ होने वाला है in the formula of this model जो कि हम यूज़ करेंगे to calculate the cost of equity. मैंने आपको इनका मतलब इसीलिए पहले बताया ताकि जब आप इन्हें फॉर्मूला में देखो तो आपके दिमाग में किसी तरह की कंफ्यूजन ना क्रिएट हो। ठीक है, हमने बात की थी कि इस मेथड के अंदर, इस पर्टिकुलर मॉडल के अंदर जो हम यूज़ कर रहे हैं to calculate the cost of equity, इस मॉडल में हमारा जो बेस है कैलकुलेट करने का वो है risk free rate of return, कि इसको बेस बनाकर हमने कॉस्ट ऑफ इक्विटी को कैलकुलेट किया है। और दूसरी जो चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं वो एक्स्ट्रा रेट ऑफ रिटर्न जो कि इन्वेस्टर्स एक्सपेक्ट कर रहे हैं कंपनी से इस पर्टिकुलर कंपनी को अपने फंड देने के लिए। ठीक है, तो इन दोनों का यूज़ होने वाला है इस फॉर्मूला में, और किस तरह से यूज़ होने वाला है वो अब हम देखते हैं। यहाँ क्या लिखा है, cost of equity is equal to R, और ये जो ब्रैकेट में नीचे इसके लिखा है एफ, ये क्या इंडिकेट कर रहा है, rate of return required on risk free investment. That means ये जो risk free investment, risk free rate of return देती हैं, तो ये risk free rate of return को इंडिकेट कर रहा है।
और ये जो लिखा है ये क्या है, ये है required rate of return on the market portfolio और ये है हमारे पास risk free rate of return. ये सिंबल क्या इंडिकेट कर रहा है, risk free rate of return, और ये जो लिखा है ये इंडिकेट कर रहा है rate of return on the market portfolio. तो जो मैंने एक्स्ट्रा रेट ऑफ रिटर्न की बात की थी यहाँ पर, तो उसको शो करने के लिए हमारे पास ये है required rate of return on the market portfolio. ये तो पूरे पोर्टफोलियो की बात हो गई कि उस पर कितना रिटर्न जो है इन्वेस्टर एक्सपेक्ट कर रहे हैं। पोर्टफोलियो में हर तरह की इन्वेस्टमेंट आती है। पोर्टफोलियो उसे इसीलिए बोला जाता है क्योंकि उसमें हर तरह की इन्वेस्टमेंट होती है। उसमें रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट्स भी हैं, उसमें रिस्क वाली इन्वेस्टमेंट्स भी हैं। तो रिस्क वाली इन्वेस्टमेंट पे जितना इंटरेस्ट है वो तो वो एक्सपेक्ट कर ही रहे हैं, उसके साथ साथ एक्स्ट्रा रिटर्न वो इतना एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कितना कि जो टोटल मार्केट पोर्टफोलियो पे रिटर्न मिल रहा है उसमें से जो रिस्क फ्री पर उन्हें मिल गया है, जो बचेगा वो हमारा एक्स्ट्रा रेट ऑफ रिटर्न को इंडिकेट करेगा। तो ये दोनों मिलकर जो है कंपनी की कॉस्ट ऑफ इक्विटी बनेंगे। ठीक है, आई होप आपको समझ में आएगा। अब एक चीज़ यहाँ पर रह गई है, वो है दिस स्मॉल बी। ये क्या है? ये है बीटा, इसे बोलते हैं बीटा, और ये है बीटा कॉफिशिएंट। ये रिस्क का मेजर होता है, ये इंडिकेट करता है रिस्क जो कि इन्वेस्टर्स उठा रहे हैं by investing in the company. ठीक है, तो ये रिस्क का मेजर हो गया और ये एक्स्ट्रा रिटर्न हो गया जो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं above the risk free investment, और इन दोनों को मिलाकर हमारे पास कॉस्ट ऑफ इक्विटी आ जाएगी। आई होप आपको बेसिक जो फंडा है इस मॉडल का वो समझ में आया। ये मॉडल ये कह रहा है कि risk free rate of return तो सबके पास अवेलेबल है, बट एक कंपनी में जब एक पर्सन इन्वेस्ट करता है तो कुछ एक्स्ट्रा रेट ऑफ रिटर्न पूरे पोर्टफोलियो में से जो उसे रिस्क फ्री पर मिल जाएगा, उसके अलावा जो बचा हुआ रिटर्न है वो उसे एक्सपेक्ट करता है as a, as a premium to cover the risk जो कि इन्वॉल्व है to invest in the company. ठीक है, तो ये था हमारे पास फॉर्मूला और मैंने आपको सारा डिटेल में ये बता दिया है कि क्या चीज़ किसको इंडिकेट कर रही है। और अब हम देखने वाले हैं एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन इस फॉर्मूला की हेल्प से कि किस तरह से सॉल्व करेंगे। सो लेट्स सी, क्वेश्चन जो आज हम सॉल्व करेंगे वो है ये, आपके सामने लिखा हुआ है। इसमें क्या लिखा है? Calculate the cost of equity capital of a company where the beta factor is 1.5. That means यहाँ पर बीटा कॉफिशिएंट जो रिस्क मेजर कर रहा है वो कितना गिवन है, 1.5. उसके बाद नेक्स्ट लाइन में क्या लिखा है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालनी है हमें, बट ये ध्यान रखें ये जो फॉर्मूला गिवन है ये मैंने लिखा है यहाँ पर, आपको एग्जाम में नहीं गिवन होगा, आपको एग्जाम के लिए खुद याद कर कर जाने हैं।
नेक्स्ट चीज हमारे पास लिखी है risk free rate of interest on the government security is eight percent. Risk free rate of interest हमें दे रखा है, वो कितना है, एट परसेंट है। उसके बाद हमारे पास गिवन है return on the market portfolio, that means return on market portfolio भी गिवन है जो कि है ट्वेल्व परसेंट। हमें risk free rate of return चाहिए था, वो मिल गया, बीटा कॉफिशिएंट चाहिए था, वो मिल गया, और हमें क्या चाहिए था, मार्केट में क्या रिटर्न चल रहा है ऑन द कंप्लीट पोर्टफोलियो, वो भी हमें पता चल गया, दैट इज ट्वेल्व परसेंट। अब सारे वैल्यूज अवेलेबल हैं, you just have to put them in the formula and you will get to know the cost of equity. ठीक है, तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालने के लिए हम सिर्फ वैल्यूज को पुट करते चलेंगे। Risk free rate of return कितना है, eight percent plus beta coefficient one point five, bracket open, उसमें हमारे पास मार्केट पोर्टफोलियो पर कितना रिटर्न है ट्वेल्व परसेंट, और उसमें से risk free rate of interest minus करना है, तो ये कितना आएगा, लेट्स कैलकुलेट। ये है हमारे पास दस much, this will come equal to eight percent plus six percent हो जाएगा, और ये आ गया हमारे पास fourteen percent, that is the cost of equity capital. ठीक है, तो इस तरह से इतना सिंपल है क्वेश्चन को सॉल्व करना। बस आपको जो याद रखना है वो है फॉर्मूला, और फॉर्मूला को याद करने के लिए, रट्टा मारने के लिए नहीं, समझ कर याद करने के लिए ज़रूरी है कि आपको इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो पता हो। और ये भी मैंने ट्राई किया है कि आपको अच्छे से अच्छे क्लियर कर दूँ। ठीक है, तो आई होप्स आपको पूरा वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा, कंटेंट पसंद आया होगा। अगर सही में अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर कर जाना, नए आए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much for watching the video. Bye bye.